एक ही फर्क है स्वर्ग और केदारनाथ में।
चलिए।
स्वर्ग में देव है और केदारनाथ में महादेव। Har Har Mahadev. आखिरकार श्री केदारनाथ जी के द्वार दो साल बाद खुली गए और भोले की माया ही ऐसी है, जैसे ही उन्होंने अपने भक्तों को याद किया तो हमारे कदम खुद ब खुद श्री केदारनाथ जी के द्वार जा पहुंचे। तो स्वागत है आपका baldnbeyond के एक नए सफ़र पे और हम जा रहे हैं श्री केदारनाथ जी के दर्शन करने। आइए मिलते हैं आपसे सफ़र में आगे।
सो गाइस, इस टाइम अभी हम हैं रुद्रप्रयाग में एंड रुद्रप्रयाग की खास बात जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, यहाँ पे दो रिवर्स आपस में मीट हो रही हैं और एक रिवर का नाम है भागीरथी और दूसरे का नाम है अलकनंदा एंड ये दोनों रिवर मिलके बनती है Ganga. So you can see वहाँ पे आप दो डिफरेंट कलर्स देख रहे होंगे दोनों रिवर के। That is seriously amazing, it's a nature's beauty, I am stunned by this. And ये मिलके बन रही है गंगा। सो, चलिए मिलते हैं आपसे आगे सफ़र पे और दिखाएंगे आज को हमारा डे वन का स्टे कैसा होगा। So let's see you there, good bye. So guys, welcome to our day two. यार कल शाम को पहुंचते पहुंचते बहुत लेट हो चुका था और इतना ज़्यादा ट्रैफिक है ना seriously this time in twenty twenty two for Kedarnath yatra कि मेरा बिल्कुल मूड नहीं हुआ, बहुत थक चुका था मैं कि आपको प्रॉपर्टी का टूर दिखा पाऊँ एक छोटा सा। So here we are. So Srinagar हम पहुंच चुके हैं। जो हमारा होटल है वो बिल्कुल श्रीनगर के मेन मार्केट के बीच में है। So it's a very good thing, it's very convenient for us. तो आप देख ही पा रहे हो यार, बसेस पे बसेस आती जा रही हैं, कितना ट्रैफिक है। So this is the property and जगह का नाम है Alaknanda tourist complex and restaurant. So just let me give you a quick tour of the property to you guys. So this is the reception area and काफ़ी बड़ी प्रॉपर्टी है यार टू बी ऑनेस्ट। एंड ये रहा यहाँ का रेस्टोरेंट, ये है यहाँ का waiting hall. So this is the restaurant over here. So यार खाना यहाँ का काफ़ी अच्छा है, मतलब अच्छा है, डिसेंट है, क्योंकि कल रात को हमने डिनर किया था एज I told you कि कल मैं आपको प्रॉपर्टी का टूर नहीं दे पाया। तो चलिए अपना रूम दिखाता हूँ मैं आपको कैसा है। सो, हमारा room number two zero one है, चलते हैं अपनी रूम की तरफ। सो, ये एक यहाँ का हॉलवे है, फर्स्ट फ्लोर है, ये I guess यहाँ का ग्राउंड फ्लोर ही बोलेंगे इसको। सो, काफ़ी बड़ी प्रॉपर्टी है ये गवर्नमेंट की। वो वहाँ से शुरू होके वहाँ तक रूम्स हैं। सो, जो यहाँ पे रूम्स हैं वो अलग अलग टाइप के हैं, like it's for a couple. अगर कपल हैं आप, दो लोग हैं तो भी आ सकते हैं। फैमिली स्वीट भी है, तो हमने फैमिली स्वीट कराया। As I earlier told you कि मैं अपनी फैमिली के साथ ट्रैवल कर रहा हूँ, तो चार लोगों का रूम है वो। So here is our room.
सो, ये रहा रूम, एक डबल बेड यहाँ पे है, दूसरा डबल बेड यहाँ पे है, और ये कुछ सोफाज यहाँ पे सामान रखने के लिए, ये बाथरूम्स हैं and this is a wash basin. So अब मैं आपको उसका प्राइस बताता हूँ। So the price of this room is just thousand rupees. So यार देख लीजिए आप, श्रीनगर आए हो, हज़ार रुपये में चार लोगों का फैमिली का स्टे आपको यहाँ मिल रहा है, और क्या चाहिए। और आपने रूम देख ही लिया, it's a pretty decent room. अगर आप केदारनाथ के लिए ट्रैवल कर रहे हो या फिर कोई भी ऐसी जगह आ रहे हो तो आपको ऐसे ही रूम्स मिलते हैं, अनटिल और अनलेस बहुत ज़्यादा कॉस्टली होंगे वो, जो आप अगर कुछ लग्जरी यहाँ पे ढूंढ रहे हैं। बट यार स्टिल यार हज़ार रुपये में मैं तो इससे कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ। एंड पूरी फैसिलिटी है यहाँ पे, नीचे रेस्टोरेंट भी है जैसा कि मैंने आपको दिखाया। तो अब हमारा आगे का जो प्लान है, डे टू का जो प्लान है वो ये है कि हम यहाँ के फेमस dharidevi temple जाएंगे एंड उसके बाद हम निकलेंगे guptkashi के लिए, जो आज हमारा सेकंड डे का स्टे होगा। एंड guptkashi के पास भी एक दो मंदिर है जिनके नाम मैं आपको वहीं बताऊंगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे आगे, क्योंकि dharidevi के टेम्पल पहुंच के ही आपको मैं दिखा पाऊंगा कि वहाँ से क्या व्यू होने वाला है, वहाँ की क्या इंपॉर्टेंस है एंड उस मंदिर को इतना क्यों मानते हैं यहाँ पे। So see you there. So almost हम मंदिर तक पहुंच चुके हैं। I mean जहाँ से लाइन लगनी शुरू होगी मंदिर की, वहाँ हम पहुंच चुके हैं। सो, अब हम मार्केट एंटर हो रहे हैं। सो, यहाँ से आप प्रसाद वगैरह ले सकते हो देवी को चढ़ाने के लिए। सो, एक छोटा सा मार्केट है ये, लाइक यहाँ से आप मूर्ति वगैरह भी ले सकते हो, माला वगैरह ले सकते हो फूलों की। सो, जो हमने टोकरी ली है माता को चढ़ाने के लिए, वो मतलब जो प्राइसेस हैं वो कुछ इस तरह है कि जैसे सौ रुपये की टोकरी थी जो हमने ली, और चुन्नी है सौ रुपये की है, टू फिफ्टी वन रुपीज़ की है एक। सो अलग अलग प्राइसेस हैं और I am sure कि अलग अलग शॉप्स के थोड़ा अलग अलग बीस दस रुपये ऊपर नीचे प्राइसेस होंगे। सो आप अपने अकॉर्डिंग वो एडजस्ट कर सकते हो बार्गेनिंग करके। एंड यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हो कि माला वगैरह भी ले सकते हो आप, सुवेनियर्स ले सकते हो यहाँ के लिए। सो ये रहा entrance to the temple. So there is a small area here to take off your shoes and now we'll be entering the temple.
सो घंटी हमने बचा दी है and now will go towards the temple. So जो ये टेम्पल है ये काली देवी का टेम्पल है एंड it is said कि this is the guardian angel of Badrinath and Kedarnath. So एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जो ये वाला टेम्पल है यहाँ पे जो देवी है उनका लोअर हाफ है और अपर हाफ एक दूसरे मंदिर में है। तो इस मंदिर की जो यू एस पी है, जो ये यूनिक बनाता है बाकी मंदिरों से, ये है कि जो यहाँ की lower half of the body है it is in the open space. By open space I mean उसके ऊपर कोई छत नहीं है, because it is said कि देवी को खुले में रहना पसंद है, तो टू ऑनर that thing ये यहाँ पे खुले में है मंदिर। सो, रश काफ़ी है, लाइन है यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो। सो, आपसे आगे ही मिलते हैं और दिखाते हैं अंदर से कैसा है मंदिर। So guys now we have entered the temple. So यार एक छोटा सा अपडेट मैंने आपको गलत बता दिया था। तो इस टेम्पल में देवी का अपर हाफ है, like the upper half of the body is situated here and the lower half is in Kalimath temple. तो आप देख पा रहे होंगे काफ़ी रश है यहाँ पे, because काफ़ी पॉपुलर है मंदिर। सो गाइस दर्शन हमारे हो गए हैं, टीका हमने लगवा लिया है सक्सेसफुली। सो ये रहा बाकी हिस्सा मंदिर का एंड ये रहा परिक्रमा। तो अब हम परिक्रमा करेंगे इस मंदिर की पूरी। काफ़ी पॉपुलर मंदिर है ये, काफ़ी भीड़ थी, काफ़ी अच्छा है। ये रहा व्यू, एक छोटा सा ब्रिज भी है कनेक्टिंग। सो यहाँ से एक पूरा चक्कर हमने मंदिर का लगा लिया है और हम बाहर को चलेंगे। ये रहा मंदिर। चलिए अब इसके बाद एक नेक्स्ट मंदिर है हमारी डेस्टिनेशन पे, वहीं मिलेंगे आपसे। ये एक बार लास्ट में आपको दिखा देता हूँ, ये रही अलकनंदा रिवर। सो यार एक और चीज़, दो हज़ार तेरह में क्या हुआ था, जब यहाँ पे आपदा आई थी, जब फ्लड्स आए थे केदारनाथ वाले, तो इसे रिकंस्ट्रक्ट किया गया है। पहले ये एक चट्टान के ऊपर हुआ करता था, but now it is on a pillar. आपने वीडियो में पहले देखा होगा, I am not sure अभी आप देख पा रहे हो कि नहीं, ये यहाँ पे एक फुली कंक्रीट मेड पिलर्स हैं यहाँ पे, इस पे अब ये खड़ा है। पहले एक चट्टान के ऊपर था ये। सो, काफ़ी कुछ चेंज हो गया है यहाँ पे दो हज़ार तेरह के बाद। काफ़ी सारे सेफ्टी मेजर्स ले लिए हैं, जैसे कि आपको पता ही है कि रजिस्ट्रेशन कराए बिना आप यात्रा भी नहीं कर सकते हो। So it's a very good thing, क्योंकि इससे आपका ट्रैक रहता है कि वेदर जब आप यात्रा कर रहे हो तो कहाँ पे हो, कब हो, तो पूरा गवर्नमेंट को अपडेट रहेगा in case of any emergency.
So guys, we have finally reached Kalimath Mandir. ये रहा kalimath मंदिर का प्रवेश द्वार और ये हम आ चुके हैं kalimath विलेज में। सो, मौसम आप देख ही रहे होंगे, बारिश शुरू हो गई है। तो वही यार, पहाड़ों का कुछ पता नहीं होता कब मौसम चेंज हो जाए। अभी कुछ देर पहले क्लियर था, लास्ट फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट में पूरा वेदर इतना चेंज हो चुका है। इतनी तेज़ बारिश हो रही थी अभी कुछ देर पहले, अभी फिर भी थोड़ी स्लो हो चुकी है, बट इससे पहले बहुत ज़्यादा हैवी बारिश हो रही थी। चलिए अब चलेंगे अंदर मंदिर के और दिखाएंगे मंदिर अंदर से कैसे है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि मंदिर का जो dharidevi मंदिर है उसका अपर बॉडी है जो आ, काली देवी की, वो है dharidevi में, एंड जो लोअर हाफ है बॉडी का वो है यहाँ पे kalimath में। तो इसी से ये पूरा होता है हमारा जो दर्शन करना है, पूरा हमने कर लिया है इसका, मतलब करेंगे अभी। और इसके अलावा ये शक्तिपीठ भी है एक। तो चलिए चलते हैं अंदर। ये रहा यहाँ का प्रवेश द्वार। बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन है इस मंदिर की। और ये विलेज जो kalimath विलेज है ये भी बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। और ये हमारे साथ साहिब जो हमारी हेल्प कर रहे हैं इस ट्रिप में, हर लोकेशन पे यही हमें ड्राइव करके हर लोकेशन पे लेके आ रहे हैं। So thank you Sahib for helping us out. तो ये देखो गाइस, कितना सुंदर व्यू है इस विलेज का, बहुत ही ज़बरदस्त विलेज है kalimath विलेज। और ये टेम्पल का लोकेशन तो यार बहुत ही अमेजिंग लोकेशन है। और मौसम इतना प्यारा हो चुका है, इतनी देर तक गर्मी थी मतलब बाकी रास्तों में, अब तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो चुकी है वेदर कंडीशंस, बहुत ही बढ़िया ठंडा लग रहा है। तो ये जो रिवर है जो ये है, ये मंदाकिनी रिवर है यहाँ पे। तो मंदाकिनी रिवर के पास में ही सिचुएटेड है ये temple. And as I told you, I am again telling you, this is one of the guardian angels जो चार धाम का है। तो बोलते हैं कि ये यहाँ के चार धामों की रक्षा करता है dharidevi एंड kalimath मंदिर। तो यही इस मंदिर की इंपॉर्टेंस है। तो ये देखिए गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल है, सीरियसली मज़ा आ चुका है। ये देखिए कितना बढ़िया व्यू है यार, कितना बढ़िया व्यू है, मतलब बहुत खुश हो चुका हूँ मैं तो सीरियसली यहाँ पे आके, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और जो मौसम में जो यार चार चांद लगा दिया है ना इस पूरे सफ़र में, वो तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। ये देखिए कि कैसे डेकोरेट किया हुआ है यहाँ पे, घंटियाँ लगाई हुई हैं, पूरा पूरा मतलब बहुत ही अच्छा फील आ रहा है यहाँ पे। सो चलते हैं आगे और मंदिर के आगे अंदर चल के ही दिखाएंगे आपको कैसा है। सो ये मार्केट है मंदिर से पहले का, यहाँ पे आप शॉपिंग कर शॉपिंग का करनी है, मतलब जो भी आपको देवी को चढ़ाना है वो ले लीजिए। ये रही एक और शॉप। तो थोड़ा जल्दी जल्दी चलना पड़ रहा है। ये रहा मेन एंट्रेंस। बहुत तेज़ हो चुकी है बारिश जैसे कि मैंने बताया, ओ my God. चलिए मंदिर के अंदर, बहुत ज़्यादा बारिश है यार लिटरली।
सो गाइस हमारी आरती हो चुकी है, पूरा आप देख रहे होंगे टीका वीका लग चुका है। ये थे सामने पंडित जी जिन्होंने हमारी पूजा की, बहुत ही बढ़िया रही पूजा हमारी। चलिए दिखाता हूँ आपको मैं आगे का मंदिर कैसा है। सो, बहुत ही ब्यूटीफुल मंदिर है ये, सीरियसली, मतलब इतनी अच्छी लोकेशन और इतना प्राचीन मंदिर है ये। और पूजा भी बहुत ही अच्छी रही हमारी, बहुत ही बढ़िया तरीके से करी पंडित जी ने पूजा यहाँ पे। सो ये देख, आप देख ही पा रहे होंगे, खुद ही मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है कितना ओल्ड लग रहा है स्ट्रक्चर। और ये रहा मंदिर से बाहर का view. I don't think I have to explain anything about the view. बहुत ही अच्छा मंदिर है, काफ़ी मान्यता है इस मंदिर की। ये रहा शिवलिंग यहाँ का, जय भोलेनाथ जय भोलेनाथ। भोले के तो सभी भक्त हैं। और ये रहा यहाँ का सरस्वती जी और गौरी शंकर मंदिर, बहुत ही ज़्यादा पुराना है ये मंदिर। ये रहे नंदी बैल, वो रहे शिवलिंग, और ये है कुछ पूरा एक कंप्लीट व्यू इस जगह का। ये है kalimath विलेज आपके सामने। तो ये जो विलेज है kalimath विलेज, ये एक वैली के बीच में है, बहुत ही रिमोट लोकेशन पे है ये थोड़ा। मतलब जैसे कि आप guptkashi जब जा रहे हैं तो guptkashi से आपको राइट टर्न लेना है, जैसे आप guptkashi एंटर होंगे और वहाँ से ये मंदिर अप्रॉक्स नाइन किलोमीटर्स दूर है guptkashi से। सो, ऐसा कहा जाता है कि जब भी आप चार धाम की यात्रा के लिए आ रहे हैं तो dharidevi जो आपने पहले देखा वो मंदिर, kalimath मंदिर, ये सब मंदिर अगर आप करते हैं तो आपकी यात्रा, मतलब अगर विजिट करते हैं यहाँ पे दर्शन करते हैं तो आपकी यात्रा और भी मंगलमय होती है और भी बढ़िया होती है और कंप्लीट मानी जाती है एक सच्चे तरीके से। तो अब आपसे मिलेंगे हम अपनी लास्ट डेस्टिनेशन पे जो होगी guptkashi में, और हमारा आज का स्टे भी guptkashi में ही होगा। एंड जो guptkashi में मंदिर है वो आज आज का लास्ट अट्रैक्शन पॉइंट होगा, आज के लास्ट दर्शन हम वहीं करेंगे, वो होगा vishwanath temple में। तो आपसे अब हम डायरेक्ट वहीं मुलाकात करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे आगे।
So guys at last हम guptkashi पहुंच चुके हैं। ये रहा guptkashi का मार्केट और ये रहा यहाँ का फेमस vishwanath mandir, guptkashi temple. सो चलिए चलते हैं अंदर। बहुत ही प्राचीन मंदिर है ये, साफ दिख रहा है। सो, ये रहा मंदिर। Let's take off our shoes here. यह है यहाँ का कुंड और ये है पूरा का पूरा मंदिर। बहुत ही सुंदर टेम्पल है ये। ये रहा टेम्पल। अगर मैं साइड से दिखाऊं तो आपको खुद ब खुद आइडिया लग जाएगा ये स्ट्रक्चर देख के कितना पुराना है ये। तो यही है हमारी आज की last destination of the day और हमारा स्टे भी इसी मंदिर के अंदर है। यहाँ पे एक इन्हीं की धर्मशाला होती है, रुकने के लिए रूम्स होते हैं। सो, हम यहीं गढ़वाल से हैं तो हमारे तो कॉन्टैक्ट्स थे यार यहाँ पे। एंड मैंने आपको बताया था कि आप भी करवा सकते हो रूम बुक, तो मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल दूंगा। एज सच कुछ नहीं है कि दैट आपके यहाँ कोई जान पहचान होनी चाहिए, बट अगर आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर है तो आप एडवांस में यहाँ बुकिंग करा सकते हैं। बाकी वीडियो को पूरा देखना, लास्ट में मैं आपको आज की जो हमारा स्टे है उसका आपको रेंट बताऊंगा कितना है पर डे। एंड एक बार फिर से ये रहा ग्लिम्स ऑफ the temple. अंदर मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा because ये रहा photography strictly prohibited inside the temple, साफ लिखा हुआ है। ये देखिए, आप देख रहे होंगे कितने लोग आ रहे हैं यहाँ पे। सो, जो हम लास्ट मंदिर गए थे, सो लकीली वहाँ पे पंडित जी ने हमें बताया कि अब थोड़ा रश कम हो चुका है केदारनाथ का। लास्ट वीक से अब लोग की जो मतलब पॉपुलेशन है जो आ रही है यहाँ पे वो थोड़ी लिमिटेड हो चुकी है। सो, अब काफ़ी मतलब सही है दर्शन करने का टाइम। तो अब अब आप प्लान कर सकते हैं like after July you can come here. So guys जो इस टेम्पल की इम्पोर्टेंस है वो ये है कि यहाँ पे शिव एंड पार्वती, शिव जी एंड पार्वती का हाफ हाफ बॉडी का पार्ट है, मतलब कि अपर हाफ यहाँ पे है उनके। सो, यहाँ पे आप ये देख रहे हैं, इसे बोलते हैं मणिकर्णिका कुंड। तो इस जगह की खास बात ये है कि यहाँ पे आप दो धाराएं दिख रहे हैं, एक है यमुना एक है गंगा। सो, इस जगह पे ऐसे दो धाराएं गंगा और गंगा और यमुना निकलना वह एक बहुत बड़ा अजूबा है। और इसकी खास बात ये भी है कि आफ्टर महाभारत जब पांडवाज अपना मतलब पश्चाताप, जब कुरुक्षेत्र का वॉर ओवर हो गया था एंड वो पश्चाताप करना चाह रहे थे, तो उस पश्चाताप के वक्त उन्होंने क्या करा, वो यहाँ पे आए शिवजी की तलाश में और शिवजी ने उन्हें एक बैल के रूप में दर्शन देने का सोचा। तो जब वो बैल उनके सामने बन के आए तो वो उन्हें तुरंत ही पहचान गए थे कि शिवजी एक बैल का अवतार लेके यहाँ पे आए हैं। और उसके बाद आप देख सक पा रहे होंगे वहाँ पे एक बैल भी है। तो उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने उस बैल को फॉलो किया एंड वो बैल उन्हें एक गुफा तक लेके गया और उस गुफा पे जाके वो बैल गायब हो गया। और इसीलिए इस जगह को बोलते हैं guptkashi.
तो यही है इस जगह की इम्पोर्टेंस, यही है vishwanath temple की इम्पोर्टेंस यहाँ की। चलिए चलते हैं आगे को, चलिए चलते हैं रूम की तरफ। ये है यहाँ का गार्डन एरिया और ये है यहाँ के रूम्स। सो ये रहा यहाँ का प्राइस। सो यात्री विश्राम गृह श्री विश्वनाथ मंदिर guptkashi डीलक्स रूम है जो चार बेड का है, चार लोगों की फैमिली के लिए, वो है आठ सौ का। और जो सेमी डीलक्स रूम है दो बेड का, सेमी डीलक्स सॉरी डीलक्स ही है वो भी, बट दो बेड का वो है छः सौ रुपये का। सो काफ़ी कन्वीनियंट है प्राइसिंग यहाँ की। तो चलते हैं, रूम दिखाता हूँ आपको। सो ये रहा रूम का व्यू, दो डबल बेड लगे हैं, ये एक छोटा सा यहाँ पे सोफ़ा सेटअप लगा है। तो I don't think आपकी आठ सौ रुपये में इससे ज़्यादा कुछ डिमांड होगी, मेरी तो नहीं है यार पर्सनली। आठ सौ रुपये में मेरे लिए तो बहुत अच्छा स्टे है ये। बाकी आपको अगर और अच्छा स्टे चाहिए तो आप करवा सकते हैं, इससे अच्छे ऑप्शंस अगर आपको अवेलेबल हैं तो बेशक बिल्कुल कराइए एज़ पर your convenience. बाकी अगर आपको यहाँ रुकना है इन अ बजट और एक अच्छा स्टे चाहिए, साफ़ सुथरा स्टे चाहिए आठ सौ रुपये में, तो आप यहाँ कमेटी में पता कर सकते हैं आके। यहाँ पे एक छोटा सा बालकनी व्यू, सो यहाँ से पूरा मार्केट दिख रहा है कि क्या है, एक अच्छा सा व्यू भी है यहाँ पे। तो चलिए अब आपसे मिलेंगे डे थ्री पे। तो डे थ्री में हम क्या करने वाले हैं, हम डे थ्री में एट लास्ट फाइनली हम शुरू करने वाले हैं अपनी केदारनाथ की चढ़ाई। सो I am like मैं आइडिया ले रहा हूँ, I am guessing कि सेवन टू एट आवर्स मुझे लग जाएंगे पूरा ऊपर तक पहुँचने में। एंड कल का जो स्टे होगा वो ऊपर ही होने वाला है केदारनाथ में, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो स्टे कितने का है और कितने में हुआ, कैसे हुआ, है ना। सो आप वीडियो के साथ बने रहना, सीरीज़ के साथ पूरा बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और मिलते हैं आपसे कल। सी या।